तो गाइज वेलकम डू पाकिस्तानी ब्रोज रियाक्शन कैसे हैं आप सब उमीदे कि आप सब ठीक टाक होंगे फिड़न फाइन होगे चैनल पर न्यूमोंच को सब्सक्राइब करो साथ बैल एकन को प्रेस करो ता कि आपको उने वाले अच्छी वीडियो के नोडिकेशन में मेरा नाम वजाहत है मैं हूँ वश्यर सवाइज अगर आपने भेजने हो तो आप में इस्टाग्राम पर भेज सकते हैं और वीडियो का लिंक आपको मिल जागा डिस्क्रिप्शन में तो आप लाजमी वाँ पर हमें लिंक बेज दीजिगा क्यूंकि इदर मतलब आज में श मतलब एपिल इंडिया अपना फैसला वापस ले कोन सा फैसला है का मुदी जी अपना फैसला कैंदे म हैं मतलब क्या मुदी जी मतलब वांचना के बाद बharati सिरकार चाइना के खिलाफf एक के बाद ताबरतोर आई करी थी जैसे कि दोसो चोबिस चैनिस अप्स को बैं करना हो चैनिस एफडिया और निवेश पर लगाम लगानी हो उस वक्ति इस चीज का चैनिस मीडिया ने खूब मजाक उड़ाया था और का था कि बारती सरकार के इस तरह के फैसलों से चैना को कोई भी आर्थिक नुकसान नहीं होने वा वारत के बाइकोट चैनिस गुड्स अभियान और गोबर के दियों का खूब मजा कुड़ाया था था दलील दी थी कि चैना दीवाली पर इतना एक्सपोर्ट नहीं करता जितना वो क्रिसमस पर करता है लेकिन अब जो दीवाली के बाद चैना से खबरे निकल कर आ है उनसे लगता है कि मोधी सरकार का तीर बिल्कुल सही निशाने पर लगा है दरसल मोधी सरकार ने चैना की FDI पर लगाम लगा कर PLI स्कीम और कई आर्थिक सुदार किये हैं जिसे एक तरफ चैना के निवेशकों को जहां बारी नुक्सान हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ देश के और अर्थवेस्ता में खुलकर निवेश कर रहे हैं बारती सरकार के चैनिस इन्वेस्टर्स और चैना के प्रती सक्त रुक को देखकर चैनिस मुक्बत्र Global Times पर चैना के National Strategy Institute के डिरेक्टर ने एक आर्टिकल चापकर भारत से गुहार लगाई कि बारत को बैसे आर्थिक फै नियम लाकर नवेश करना बिलकुल मुश्किल कर दिया है जिस्के चैना और भारत बैम दोनों इदेश की कंपनियों को नुकसान होगा भारत के नुकसाान की बात करें तो आजके सम 27 निवेशक बिलकूल कम हो गये है तो पश्चमी देश के निवेशक ब्सटर्ट उर इकनौमी में खुलकर निवेश कर रहे हैं इसके बार सभी होली है FDI और FOREX RESERVES हर एक लगाता ने रिकॉर्ड बना रहे हैं इसलिए भारती सिरकार के चैनिस FDI के फैसले से भारत को तो कोई खास वर्क नहीं पढ़ रहा है लेकिन चैनिस निवेशकों को भारी नुकसान उठाना पढ़ रहा है जिसकी वज़े से चैना बोखला गया है चैनिस मीडिया ग्लोबल टाइम्स के मुताबिक दोनों देशों की अबादी सो क्रोड से जादा है और चैना उठाएख की भारत भी चैना की तरह तेजी से तरक्की करें ग्लोबल टाइम्स ने भारत पर यारोप लगाए कि चैनिस कारकोशिप्स और कंटेनर्स को इंडियन पोर्स पर आसानी से कस्टम क्लेर्ट नहीं मिल रहा है अब भारत भी इन्वेस्टार को जी हिस्सा नहीं है जी ज बारत है निया खुट रिचाने विचाने है लेकिन भारत अब भारती को अपने बदलने चाहिए खासकर एफडिया यानि की फॉरन डैर्यक्ट इन्वेस्टमेंट वाला निर्ने ताकि Chinese investors यानकी निवेश के आती है भारत में आसानी से निवेश कर सके तरह बारत में दो राये हैं लेकिन इसे भारत को बेशक Chinese कंपनियों से थोड़ा कम निवेश मिलेगा मगर इस चीज से ये तो सुनिश्चित होगा कि Chinese बारत से ही पैसा कमा कर बॉर्डर पर हमारी सेना के खिलाफ इसका इस्तमाल तो नहीं कर पाएगा सारे बुखन हैं उनको नुकसान हो रहे हैं बारत को एक टके का नुकसान हो रहा है काफी नुकसान हुए पीर नुकसान मतलब दिवाली पर भी उन्होंने मजाद खुडा है मतलब इनकी मीडिया वेराइन वह जिए तो नहीं मुझा को आप सही देख आप पता लगा है वह कहते है ना शुरू शुरु पर नुक्सान का नहीं पता लगा होगा है तो कैसा इंडिया ने नुक्सान दिया ओगा इंडि बिल्कुल और यार यह स्टैप बहुत अच्छ है मैं कहता हूं कि मुदी जी को ना ऐसी रखना चाहिए ता के वहां से कंपनिया उठ उठ के यहां पर आए इंडियम और ता के काम करें और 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 सही जरूर तोड़ा है मतलब इनकी थोड़े से बॉड़े करने से हमारा कुछ नहीं होगा वो उनका सोशल मीडिया ग्लोगल टाइम वह लगए उनकी मीडिया के जिती इंडियन आरमी फट्टू है तो यह तो वह जब फट्टू कराया नहीं बेग नगर सैट किया नहीं तो उनके खुद मतलब सर्द कि उनका नजाम करें करें क्योंके तब ही तो अफ़ी हो अवरी हो प्रियां लगए तर्फ से वो रही है नहीं सकते तब ही वह उसके पाउजूर कि वह देखे ना हो तटुमटु का रहे हैं फिर भी गरम होनी रहे हैं तो हमें आज तक एक भी नियूज नी मिली के बाई इंडियन सोल्जर को ऐसा हुआ यह होता है जानी इंडियन आर्मी वह जायर बात है मतलब मुझे तो चैनी सार्मी पतिया रहा है से यह इंडियन आर्मी मतलब कह रहे हैं मतलब शी चिंग पिंग ले तो बजागरा को तो अब ड़ाग पुंच रहे हैं वो जो आखर पेड़ के रहे हैं नहीं लेना चाहिए तो आप भॉपगताब नहीं था पहले हैं तो आखर पाई यह प्वेस्टन पूच्चा क मतलब खुली चूर देनी चाहिए तो मुझे नहीं लगता कि नो देनी चाहिए और ना इंडिया देगा एक्जाक्ली कि जो पहले आला सिस्टम था बिल्कुल मैं तो कि तो ओर इंडिया को एक तरह का फाइदा हुआ है कि इंडिया अपने पाऊं पे खड़ागी यह वाली मतल कि आयना के बाद कोई रास्ता ने कि वो उन से माफी मांग और इसी मांद मैं मतलब तो ने देखे नहीं मतलब किस तरह का मतलब पावर बूस्ट की है बट जादा बट बट बड़ी अब शीचिंपिंग को माफी इसे मांगी पड़ेगी ता भी सब को नारमा लोगा शीचिं कि वोगा भी से मांगी को उन से मांगी जादा बट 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 दो प्यादा भी सब का लोगा बट बट पावा भी साथिय।